हरिओम नमो नमः। आप सभी का bhu pathshala में स्वागत है। मैं हूं अभिषेक तिवारी। हम लोग संस्कृत प्रश्नोत्तरी की कर रहे थे, तैयारी कर रहे थे, और उसी क्रम में आज हम लोग का जो पांचवा भाग है, उस पांचवें भाग के क्रम में हम लोग अपनी तैयारी करते हैं, ठीक है ना। तो आइए हम लोग तैयारी पे चलते हैं। सीताराम। पहला जो प्रश्न है, पहला प्रश्न क्या दिख रहा है आप लोगों को? पहला प्रश्न दिख रहा है कि साहित्य दर्पण मते नीलवर्णः महाकाल देवता रसः कः भवति। ठीक है, माने साहित्य दर्पण में नीला वर्ण और महाकाल देवता किस वर्ण के, किस रस के हैं, आपको ये बताना है कि किस रस का नीला वर्ण और महाकाल देवता है। ठीक, किसके अनुसार बताना है? तो भैया साहित्य दर्पण के अनुसार, ठीक है ना, साहित्य दर्पण के अनुसार। ठीक है, तो आंसर दीजिए, रौद्र होगा, वीर होगा, भयानक होगा कि बीभत्स होगा। ठीक है, आप सभी जानते हैं कि साहित्य दर्पण आचार्य विश्वनाथ की रचना है। ठीक है ना, किसकी रचना है? तो आचार्य विश्वनाथ जी की रचना है, आचार्य विश्वनाथ। ठीक है, साहित्य दर्पण आचार्य विश्वनाथ जी की रचना है, आप सभी लोग जानते हैं। आंसर इसमें बताना है कि किस रस का जो वर्ण है वो नीला है और देवता महाकाल देवता किस रस के हैं, इसमें से आपको बताना है। ठीक है, तो इसका सही उत्तर क्या होगा ये आप सभी लोग कमेंट में बताइए जल्दी से जल्दी। और इसका जो सही आंसर होगा वो सही आंसर क्या है? तो भैया बीभत्स। ठीक है ना, बीभत्स इसका सही आंसर है। ठीक है, बीभत्स, बीभत्स जो रस है उस रस का जो वर्ण है वो नीला वर्ण है और देवता उसके कौन है? तो महाकाल देवता है। ठीक है ना। अब आगे हम लोग देखते हैं कि जो रौद्र रस है, ठीक है, रौद्र रस जो है, इस रौद्र रस का जो वर्ण है, ठीक है, इसका वर्ण क्या है? तो इसका रक्त वर्ण है। ठीक है, रक्त वर्ण है। और इसके देवता कौन है? तो इसके देवता रुद्र देवता है। आप सभी लोग जानते हैं कि इसके रुद्र देवता है। ये इधर वर्ण है, ठीक है, इधर वर्ण है और इधर रंग है, इधर यहाँ पे रंग है। ठीक है, इसको समझ जाइएगा। तो रुद्र जो रौद्र रस है, रौद्र रस का जो वर्ण है वो रक्त है, माने लाल है, और इसके देवता कौन है? तो रुद्र देवता है। ठीक है, अगला जो वर्ण आपका आता है वो अगला वर्ण क्या है? क्षम्यता, अगला जो रस है वो अगला रस वीर रस है, और वीर रस के जो देवता है वो है महेंद्र देवता। कौन? तो इसके देवता कौन है? महेंद्र देवता, जिनको इंद्र भी कहा जाता है। ठीक है, महेंद्र देवता। ठीक है, इसका रंग क्या है? तो सुवर्ण। ठीक है, इसका रंग सुवर्ण है। ठीक है, भयानक, भयानक रस के देवता कौन है? तो काल देवता है, इसके काल देवता है। और इसका रस क्या है? क्षमता, वर्ण क्या है? तो वर्ण कृष्ण वर्ण है। ठीक है ना, कृष्ण वर्ण है।
कृष्ण वर्ण है और काल देवता है। किसके अनुसार है? तो साहित्य दर्पण के अनुसार है, ठीक है ना। साहित्य दर्पण, आप सभी इसका आंसर देख लीजिए। साहित्य दर्पण के अनुसार जो रौद्र रस है उस रस के जो वर्ण है रक्त वर्ण है, देवता रुद्र देवता है। वीर रस है उसके सुवर्ण वर्ण है, महेंद्र देवता है। और जो भयानक रस है उसके कृष्ण और काल देवता है। इसका आप लोग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। और ठीक है, अब हम लोग अपने अगले प्रश्न, और इसका जो विभत्स है इसका तो नीला वर्ण है, ठीक है, इसका तो नील वर्ण है, और देवता कौन है? तो महाकाल देवता है, ठीक है ना, महाकाल, महाकाल देवता है। अब हम लोग अपने अगले प्रश्न पे चलते हैं, ठीक है ना। अगला प्रश्न हमारा क्या कहता है? तो अगला प्रश्न है कि भैया 2 नंबर क्वेश्चन आप सभी देख रहे होंगे। 2 नंबर जो क्वेश्चन है वो पूछ रहा है कि जतुकर्णी ही पुत्रः भवति, ठीक है, जतुकर्णी पुत्रः भवति माने जतुकर्णी के पुत्र कौन है, जतुकर्णी पुत्रः भवति कौन है? तो भवभूति अथवा कालिदास अथवा माघ या श्रीहर्ष, इन चारों में से कौन से कवि के माता का नाम जतुकर्णी है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो इसका सही आंसर आपको देना है। आप सभी जानते हैं कि एक कवि है भवभूति, ठीक है, ये भवभूति कौन है? तो ये नाटककार है, ठीक है, ये नाटककार है। कालिदास के बाद यदि कोई उत्कृष्ट नाटकों की यदि वर्णन होता है, चर्चा होती है, तो उसमें कालिदास का भवभूति का नाम आता है, ठीक है। भवभूति ने तीन जो भवभूति है इनका जो ग्रंथ है, ठीक है, इनके तीन ग्रंथ है, कौन कौन से? तो पहला ग्रंथ है उत्तर रामचरितम, ठीक है, उत्तर रामचरितम, ये इनका ग्रंथ है उत्तर रामचरितम, ठीक है ना। दूसरा महावीर चरितम, दूसरा है महावीर चरितम, ठीक है, ये आप सभी लोग याद किए रहिए, एग्जाम में पूछ सकता है कि किसका ग्रंथ है। और तीसरा जो ग्रंथ है वो है मालती माधवम, क्या है? मालती माधवम, ठीक है। तीसरा जो ग्रंथ है वो है मालती माधव, ठीक है ना, मालती माधवम, ये इनका तीन ग्रंथ है, ठीक है। अब ये जो जतुकर्णी लिखा है ये भवभूति के माता का नाम था, ठीक है। ये तीनों क्या है? ये तीनों इनके ग्रंथ है, ठीक है ना, ये तीनों इनके ग्रंथ है। उत्तर रामचरितम जो है वो उत्तर रामचरितम नाटक है और मालती माधव क्या है? प्रकरण है। ये मालती माधव जो है ये है प्रकरण ग्रंथ है, ठीक है ना, इनका ये इनका प्रकरण है, ये रूप वो होता है, ये प्रकरण है। बाकी ये दोनों जो है ये दोनों आपके नाटक हैं, क्या है? तो ये दोनों आपके, इधर लिख देते हैं, ये दोनों आपके क्या है? नाटक है, ठीक है ना।
ये दोनों नाटक हैं, ठीक है ना, ये दोनों नाटक हैं। बाकी ये तीनों इनके ग्रंथ हैं, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं कि जतुकर्णी जो पूछ रहा है, तो जतुकर्णी इनके माता का नाम है, ठीक है। और पितामह भट्टगोपाल और पिता नीलकंठ है, ठीक है। इनके पितामह का नाम भट्टगोपाल है। पितामह जो है, पितामह पितामह इनके कौन है? तो वो है भट्ट गोपाल, ठीक है ना, भट्ट गोपाल, भट्ट गोपाल। और पिताजी कौन है? तो वह है नीलकंठ। पिता कौन है? तो पिता का नाम है नीलकंठ, ठीक है। पिताजी हैं जो, उनका नाम नीलकंठ है। और माता का क्या नाम है? तो माता का नाम है जतुकर्णी, जो ऊपर पूछ रहा है, ठीक है, जतुकर्णी। कहीं कहीं जातुकर्णी भी आता है, क्या आता है? जातुकर्णी, ठीक है ना, कहीं कहीं जातुकर्णी भी लिखा आपको मिल जाएगा। इस प्रकार से ये हमने देखा, ठीक है। अब उत्तर रामचरितम, इनका जो बहुत प्रसिद्ध ग्रंथ है वो उत्तर रामचरितम। उत्तर रामचरितम के बारे में आप सभी जानते हैं कि उत्तर रामचरितम जो ग्रंथ है वो नाटक विधा है। क्या है? तो भैया उत्तर रामचरितम जो है वो यहाँ देख रहे हैं नाटक विधा है, ठीक है। और इसमें कितने अंक है उत्तर रामचरितम में? तो भैया इसमें 7 अंक है, ठीक है ना, 7 अंक है उत्तर रामचरितम में, 7 अंक है। और इसका उत्तर रामचरितम का जो मंगलाचरण है वो नमस्कारात्मक मंगलाचरण है। किस प्रकार का मंगलाचरण है? तो नमस्कारात्मक, नमस्कारात्मक मंगलाचरण है, ठीक है ना, नमस्कारात्मक इसका मंगलाचरण है। किसका? उत्तर रामचरितम का। मंगलाचरण क्या है कि इदम कविभ्यः पूर्वेभ्यो नमो वाकम प्रशस्महे विंदेम देवताम वाचम अमृताम आत्मनः कलाम। इस प्रकार का ये मंगलाचरण है। किसका? उत्तर रामचरितम का, ठीक है। उत्तर रामचरितम में 7 अंक हैं। वो 7 अंक का जो नाम है, कभी कभी एग्जाम में नाम भी पूछ लेता है, तो सातों अंक के जो नाम है उस नाम के बारे में हम लोग एक बार देख लेते हैं, ठीक है। वो नाम क्या है? तो नाम देखते हैं। पहला जो 7 अंक है, ठीक है, 7 अंक कौन कौन सा है उत्तर रामचरितम में? उत्तर रामचरितम में 7 अंक है, ठीक है ना। उत्तर रामचरितम में उत्तर रामचरितम में 7 अंक है, उत्तर रामचरितम में 7 अंक है, ठीक है। ये किसका चर्चा हो रहा है? उत्तर रामचरितम का, उत्तर रामचरितम की चर्चा हो रही है, ठीक है, जिसमें 7 अंक है। उत्तर रामचरितम क्या है? तो भैया नाटक है, ठीक है। अब उत्तर रामचरितम का 1 हो गया, 2 हो गया, 3 हो गया, चौथा हो गया। सबसे पहले उत्तर रामचरितम की घटना शुरू होती है तो चित्रवीथिका से, ठीक है। भगवान राम और भगवती सीता ये लोग अपने महल में रहते हैं, तो सीता जी को एक बार मतलब उस वनवास की याद आती है, तो चित्र, जैसे हम लोग एल्बम देखते हैं तो वैसे ही वो भी एक चित्र था, उसी चित्र को बार बार राम जी उनको चित्र को दिखा रहे थे। तो इसीलिए पहला जो अंक है उस पहले अंक का नाम हुआ चित्र दर्शन, ठीक है। पहला जो हुआ वो हुआ चित्र दर्शन, पहला जो अंक है वो हो गया चित्र दर्शन, ठीक है, चित्र दर्शन। अब जब चित्र का दर्शन इन्होंने किया तो फिर इन्होंने कहा कि हमने इतना दिन हम जंगल में रहे हैं, यहाँ हमने पेड़ पौधों पशु पक्षी से बहुत ही लगाव हो गया सीता जी को। तो इन्होंने कहा कि हमको फिर से एक बार पंचवटी आप घुमाइए, ठीक है ना। तो फिर दूसरा का हो गया पंचवटी दर्शन, ठीक है, दूसरा हो गया पंचवटी, ठीक है ना। फिर जो तीसरा होता है, तीसरा में क्या आता है, छाया अंक है, ठीक है। तीसरा जो है वो छाया अंक है, तीसरा छाया अंक है, ये हो पंचवटी प्रवेश, ठीक है। ये पंचवटी में फिर से इनकी इच्छा होती है कि घूमने चले जाएं, ठीक है ना, ये है छाया अंक। फिर आता है कौशल्या जनक योग, ठीक है। छाया अंक में क्या होता है, पंचवटी में प्रवेश इनका होता है। पंचवटी में सीता जी जाती हैं, राम जी जाते हैं, सब लोग घूमने जाते हैं। तब तक दुर्मुख नाम का एक गुप्तचर रहता है, वो राम जी को आकर के सूचना देता है कि सीता जी के विषय में जो लोकापवाद चल रहा है उस लोकापवाद की सूचना देता है। ये उत्तर रामचरितम की जो घटना है वो घटना मैं आपको बता रहा हूँ छोटे सूक्ष्म रूप से, ठीक है। तो पहला अंक हो गया चित्र दर्शन, दूसरा आपका जो अंक हो गया वो है पंचवटी प्रवेश, तीसरा अंक है छाया दर्शन, चौथा अंक है कौशल्या जनक योग, ठीक है। फिर कौशल्या और जनक माने ये दोनों मिलते हैं, कौशल्या जनक योग, ठीक है ना, ये होता है। अब जो इसका पांचवा है, पांचवा में क्या है तो कुमार विक्रम, ठीक है, कुमार विक्रम, कुमार विक्रम एक अंक है। कुमार विक्रम तात्पर्य यहाँ पे कुश, लव कुश इत्यादि और लक्ष्मण का जो पुत्र होता है उनमें युद्ध चलता रहता है, तो वो हुआ कुमार विक्रम, ठीक है, कुमार विक्रम। छठा जो है वो कुमार का प्रतिभिज्ञान, माने कुमार को राम जी पहचान लेते हैं, ठीक है। लक्ष्मण के जो पुत्र रहते हैं वो उनसे और कुमारों में युद्ध चलता रहता है, तो फिर लव कुश दोनों आते हैं, वहां राम जी भी इकट्ठा होते हैं, ये सब होते हैं, तो कुमार का प्रतिभिज्ञान होता है, ठीक है। तो छठा जो है वो कुमार विक्रम हो गया, पांचवा कुमार विक्रम। छठा कुमार प्रत्यभिज्ञान, ठीक है, कुमार प्रत्यभिज्ञान। छठा जो है वो कुमार प्रत्यभिज्ञान, ये प्रत्यभिज्ञान हो गया। और जो सातवां अंक है, सातवां और अंतिम अंक है, वो है सम्मेलन, ठीक है ना, सम्मेलनम, ठीक है, ये सम्मेलन हो जाता है। तो इस प्रकार से उत्तर रामचरितम की जो 7 अंक है इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। क्योंकि एग्जाम में मान लीजिए एग्जाम में पूछ ले कि पहले अंक का क्या नाम है, तो आपको बताना है कि जो पहला अंक है उस पहले अंक का नाम चित्र दर्शन है। दूसरे अंक का क्या नाम है, तो पंचवटी प्रवेश है। तीसरे अंक का क्या नाम है, छाया अंक है। और चौथे अंक का क्या नाम है, तो कौशल्या जनक योग है। पांचवें अंक का नाम कुमार विक्रम, छठे अंक का नाम कुमार प्रत्यभिज्ञान। कुमारों की जानकारी होती है कि ये राम लक्ष्मण, ये जो लव कुश है उनमें सीता जी की छवि दिखती है तो राम जी पहचान लेते हैं, और बाद में सातवें में सब मिल जाते हैं। इस प्रकार से सम्मेलन हो जाता है, ठीक है ना। और राम और सीता, राम और सीता इसके नायक हैं, ठीक है ना। राम सीता, इसको आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। तो राम और सीता इसके नायक और नायिका है, ठीक है ना। राम और सीता जी इसके नायक नायिका है। इसमें आगे हम लोग चलते हैं, राम जी और सीता इसके नायक नायिका है। इसका जो रस है वो रस क्या है, करुण रस प्रधान ये नाटक है, ठीक है ना। करुण रस प्रधान ये नाटक है। और छंद इसमें अनुष्टुप, जो इसका नमस्कारात्मक जो मंगलाचरण है, नमस्कारात्मक इदम कविभ्या पूर्वेभ्यो, वो अनुष्टुप छंद में है। किसमें है, तो अनुष्टुप छंद में, ठीक है ना, वो है अनुष्टुप छंद में है। और एक बात की इसमें सरस्वती जी की स्तुति की गई, सरस्वती जी को प्रणाम किया गया है, ठीक है ना। किसको, तो सरस्वती जी को, इस मंगलाचरण में, ठीक है ना, मंगलाचरण में सरस्वती जी को प्रणाम किया गया है, मंगलाचरण में सरस्वती जी को प्रणाम किया गया है। तो इस प्रकार से हमने कुछ छोटा मोटा उत्तर रामचरितम की एक रूपरेखा ऊपर से हमने आपको बता दिया है, ठीक है, कि ये क्या है, 7 अंक है इस समय। गौड़ी रीति, ठीक है, इसकी जो रीति है वो है गौड़ी रीति। हाँ, ये भी कभी कभी प्रश्न पूछ लेता है कि उत्तर रामचरितम की जो रीति है वो रीति क्या है, तो इसकी रीति है गौड़ी, ठीक है ना, ये गौड़ी रीति में लिखा गया है, गौड़ी रीति है, ठीक है ना। किसकी, उत्तर रामचरितम की। उत्तर रामचरितम की जो रीति है वो गौड़ी रीति है। आगे हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न हमारा क्या है, इतना हमने देखा, ठीक है ना, इतना हमने देखा, ये सब हो गया, कौन कौन से ग्रंथ है क्या है। अब हम लोग अपने अगले प्रश्न पर चलते हैं। हाँ, इसका जो सही उत्तर है वो सही उत्तर ए है, भवभूति, ठीक है ना, इस प्रश्न का। अब हम लोग अगले प्रश्न पे अपने चलते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या है, 3 नंबर जो प्रश्न है, 3 नंबर प्रश्न में क्या कह रहा है, 3 नंबर प्रश्न में कह रहा है कि न तज्ज्ञानम न तत्शिल्पम न सा विद्या न सा कला, ठीक है। ये इसमें काव्य की प्रशंसा हो रही है। श्लोक किसके लिए कहा गया है, इत्यादि श्लोक भवति, ये श्लोक है होता है काव्य की प्रशंसा के लिए अथवा गुण की प्रशंसा के लिए अथवा नाट्य की प्रशंसा के लिए अथवा अलंकार प्रशंसा के लिए, अलंकार की प्रशंसा के लिए। आपको बताना है कि ये न तज्ञानम न तत्शिल्पम न सा विद्या न सा कला, ठीक, ये किसके बारे में कहा गया है भैया? तो ये कहा गया है नाट्य शास्त्र के बारे में, ठीक है, नाट्य की प्रशंसा के लिए कहा गया है। न तज्ञानम न तत्शिल्पम न सा विद्या न सा कला, ठीक है, नासौ लोके यत्र यत् नाट्यम न दृश्यते, ऐसा करके श्लोक है। माने कि जो नाट्य शास्त्र है भरत मुनि का, भरत मुनि का जो नाट्य शास्त्र है किसका है? तो भरत मुनि का, ठीक है ना, भरत मुनि का नाट्य शास्त्र है। क्या है? भरत मुनि का नाट्य शास्त्र, भरत मुनि का नाट्य शास्त्र है जो जिसमें 36 अध्याय है। नाट्य शास्त्र है, 36 अध्याय है इसमें, ठीक है ना, 36 अध्याय किसमें? नाट्य शास्त्र में 36 अध्याय है। तो ये नाट्य शास्त्र के बारे में कहा गया है कि नाट्य शास्त्र में ऐसा नहीं है कि इसमें, नाट्य शास्त्र एक ऐसा ग्रंथ है जिसमें ऐसा कुछ नहीं कि इसमें ज्ञान न हो, उसमें सारा ज्ञान नाट्य शास्त्र में है। और नशा और उसमें शिल्प कला जो सब है, ये सब कला उसमें ना हो, तो सारी शिल्प कला का भी उसमें वर्णन किया गया है नाट्य शास्त्र में। नाट्य शास्त्र में किस प्रकार से रंगमंच होना चाहिए बताया गया है, किस प्रकार से मंचन किया जाता है, किस प्रकार से नांदी होती है, किस प्रकार से नायक नायिका होते हैं, किस प्रकार से क्या क्या होता है, ये सब बढ़िया से बताया गया है किसमें? नाट्य शास्त्र में। और नाट्य शास्त्र किसकी कृति है? तो भैया भरत मुनि की रचना है नाट्य शास्त्र। इस 3 नंबर का जो प्रश्न है इसका सही उत्तर होगा ये, ठीक है ना, इसका सही उत्तर क्या होगा? तो नाट्य की प्रशंसा के बारे में ये कहा गया है। अब हम लोग अपने अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या है, उस अगले प्रश्न पे हम लोग चलते हैं। 4 नंबर जो प्रश्न है, 4 नंबर प्रश्न, ठीक है ना। हाँ, एक ये बताना था इसमें, जो भवभूति है, भवभूति का समय, जो भवभूति का जो समय है वो 650 से लेकर 750 के मध्य आता है। ये 7वीं शताब्दी के उत्तरार्ध के कवि हैं। 650 से 650 से, यहां लिख लेते हैं, 650 ईस्वी से 750 ईस्वी के मध्य इनका समय है। और ये 7वीं शताब्दी के उत्तरार्ध के कवि हैं, 7वीं शताब्दी, ठीक है ना, 7वीं शताब्दी के उत्तरार्ध, ठीक है, बाद के, यहां से उत्तरार्ध कवि है, ठीक है ना। तो ये किसके भवभूति के बारे में चर्चा। और हम लोग अपने अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या था, 4 नंबर प्रश्न की हम लोग चर्चा कर रहे थे कि शकुंतले दुष्यंत पुत्र से प्रथमम नाम किम आसीत, ठीक है, किम आसीत? शकुंतला के और दुष्यंत का जो पुत्र है, शकुंतला और दुष्यंत ये दो पात्र हैं, ठीक है। ये जो शकुंतला है ये है नायिका, ठीक है, ये है नायिका, और ये जो दुष्यंत है, दुष्यंत, ठीक है ना, ये दुष्यंत है नायक। तो ये दोनों किस रूपक के नायक नायिका है? तो एक हम लोग जानते हैं कि कालिदास की एक सर्वश्रेष्ठ रचना है अभिज्ञान, अभिज्ञान शाकुंतलम, ठीक है ना, अभिज्ञान शाकुंतलम ये कालिदास की सर्वश्रेष्ठ रचना है। ये नाटक है, ठीक है, ये नाटक है जिसमें 7 अंक हैं। कितने अंक है भैया? तो 7 अंक है, ठीक है ना, 7 अंक है। प्रश्न क्या पूछ रहा है कि शकुंतला और दुष्यंत के पुत्र का जो भरत नाम था, उस भरत नाम सभी सामान्यतः जानते हैं, उनका प्रथम नाम क्या था? प्रथम नाम के बारे में चर्चा होती है। देखिए इसमें भरत भी है और सर्वदमन भी है, ठीक है ना। तो सही उत्तर क्या होगा? सर्वदमन। इसका सही उत्तर होगा सर्वदमन, ठीक है ना। और इसमें अभिज्ञान शाकुंतलम में ये आया है, अभिज्ञान शाकुंतलम में 7 अंक है। 7 अंक में जो इसका मंगलाचरण होता है वो मंगलाचरण इसका आशीर्वादात्मक मंगलाचरण है। मंगलाचरण जो है अभिज्ञान शाकुंतलम का वो आशीर्वादात्मक है, आशीर्वादात्मक है, ठीक है ना, आशीर्वादात्मक मंगलाचरण है। किस देवता की स्तुति की जा रही है? तो भगवान शिव के अष्टमूर्ति की, ठीक है ना। तो अष्टमूर्ति शिव की स्तुति की जा रही है, अष्टमूर्ति शिव की, ठीक है। इसमें अष्टमूर्ति शिव की इसमें जो मंगलाचरण है कि या सृष्टि सृष्टुराद्या वहाति विधूतम या हविर्या च होत्री ये द्वै कालम विधत्ता सुत विषय गुणा या सीता व्याप्य विश्वम या माहु सर्वबीज प्रकृति प्राणिनः प्राणवन्तः प्रत्यक्षाभि प्रपन्नास्तंभिरवतु वष्टाभिरिष्टाभिरीशः। इस प्रकार का जो मंगलाचरण है वो स्रगधरा छंद में है और आशीर्वादात्मक मंगलाचरण है। इसमें भगवान शिव के अष्टमूर्ति की, जो अष्टमूर्ति शिव है उनकी वंदना की गई है, उनको उनके नमस्कार किया गया है, उनसे आशीर्वाद लिया गया है। मंगलाचरण है, आशीर्वादात्मक इसका मंगलाचरण हो जाता है। और हम लोग देखते हैं कि अभिज्ञान शाकुंतलम महाभारत के आदि पर्व के शकुंतलोपाख्यान से लिया गया है, ठीक है। महाभारत का जो आदि पर्व है, महाभारत का जो आदि पर्व है, ठीक है, आदि पर्व, महाभारत के आदि पर्व के शकुंतलोपाख्यान, ठीक है ना, शकुंतलोपाख्यान, शकुंतलोपाख्यान से लिया गया है। ये इसका उपजीव्य काव्य है, ठीक है, यहाँ से उपजीव्य है शकुंतलोपाख्यान महाभारत के आदि पर्व है और उस आदि पर्व का में शकुंतलोपाख्यान है, वहां से अभिज्ञान शाकुंतलम की कथा को लेकर के अभिज्ञान शाकुंतलम लिखा गया है, इसलिए ये इसका उपजीव्य हो गया। आगे हम लोग देखते हैं कि इसमें भी 7 अंक है, ठीक है ना, इसमें भी 7 अंक है। अब अच्छा, अब इसको आप लोग के बाद देख लीजिए, उसके बाद इसको हम मिटा दें, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है ना। इसका आप लोग देख लिए, इसमें 7 अंक जो है वो 7 अंक क्या है? अच्छा, 7 अंक के बारे में हम लोग चर्चा कर लेते हैं। 7 अंक जो है, 7 अंक में पहला जो है, जब दुष्यंत अपनी राजधानी से आते हैं तो पहले आश्रम में प्रवेश करते हैं, तो इसका पहला हो गया आश्रम प्रवेश। ये अंक का नाम है, ठीक है ना। ये पूछ लेता है कभी कभी कि अभिज्ञान शाकुंतलम के प्रथम अंक का क्या नाम है, तो भैया आश्रम प्रवेश, आश्रम में प्रवेश की। दूसरा हो गया आश्रम निवेश, ठीक है, उन्होंने निवेश किया कुछ, निवेश में क्या किया भगवान जाने, आप सभी जानते हैं, अभिज्ञान शाकुंतलम पढ़े होंगे क्या उन्होंने निवेश किया। आश्रम प्रवेश, आश्रम निवेश। तीसरा अंक है मिलन हुआ, ठीक है, तीसरा अंक में मिलन होता है, यहां पर मिलन हो गया, तीसरा अंक मिलन हो गया। चौथा अंक क्या हुआ, विदाई हुई, विदा अंक हुआ, ठीक है ना, ये विदा हुआ। पांचवा जो अंक है और छठा अंक है और सातवां अंक है, ठीक है ना। तो अब पहले में तो आश्रम में प्रवेश की इन्होंने महाराज, जब दुष्यंत आए तो आश्रम में आए तो आश्रम प्रवेश हो गया। उसके बाद आश्रम निवेश किए, फिर शकुंतला से मिले, मिलन हुआ दोनों का। उसके बाद फिर विदा हो गया, फिर प्रत्याख्यान हुआ और फिर पश्चाताप हुआ। तो प्रत्याख्यान, फिर पश्चाताप, ये पश्चाताप होता है। और फिर मिलन या सम्मेलन, ऐसे लिख लीजिए मिलन अंक, मिलन या सम्मेलन, ठीक है, मिलन या सम्मेलन। अच्छा, पुनर्मिलन इसका अंक का नाम है पुनर्मिलन, ठीक है ना, पुनर्मिलन कर लीजिए, पुनर्मिलन माने फिर से मिल जाते हैं। जय विश्वनाथ। तो अब इसकी जो कथा है वो कथा क्या है कि एग्जाम में आपसे पूछ रहे कि अभिज्ञान शाकुंतलम के पांचवें अंक का क्या नाम है, तो भैया पांचवा जो अंक है उसका नाम है प्रत्याख्यान अंक है, ठीक है ना। क्या नाम है, तो पांचवें अंक का क्या नाम है, तो प्रत्याख्यान अंक है इसके पांचवें अंक का नाम, ठीक है। पहला जो अंक है उस पहले अंक का नाम है कि आश्रम में प्रवेश। महाराज दुष्यंत अपने राजकाज से थोड़ा सा फ्री होने के लिए, फ्री मूड होने के लिए जंगल में आए थे हनीमून मनाने के लिए। हनीमून नहीं कह सकते हैं, क्षम्यता, हनीमून नहीं, पिकनिक मनाने के लिए आए थे।
तो वहीं पर आश्रम में आए तो पिकनिक मनाने आए तो प्यास वास लग गई होगी, तो आश्रम में चले गए पानी वानी पीने, पानी वानी पिए तो आश्रम में प्रवेश हो गया। फिर वहीं पर शकुंतला इत्यादि दिखी, उनकी सखिया दिखी, तो वहां पर निवेश किए, वहां पर रहे हुए, उनसे धीरे धीरे उनके प्रति आकृष्ट हुए, ठीक है। वहां पर अपना भाई बिया बोएंगे तभी तो फल होगा, तो बिया बोया, उसके बाद तीसरे में फल आ गया, माने मिलन हो गया दोनों का, प्रेम हो गया, दोनों लोग में प्रेम हुआ, गंधर्व विवाह हुआ और बाकी जो सब होता है सब हुआ। उसके बाद में फिर अब अगली सुबह हुई। ये सुबह जो है, जो चौथा अंक है, वो बहुत ही कष्टकर और करुण वाला है। इसमें विदा होकर के दुष्यंत जी महाराज चले जाते हैं। शकुंतला कहती है आप जा तो रहे, हमको याद कैसे करेंगे ये बताइए। आप वहां तो आपके रनिवास में बहुत सारी रानियां होंगी, एक नहीं दो नहीं दो तीन तो होवे करें कम से कम। पहले राजा एक थोड़े से काम नहीं चलाते थे, दो तीन होती थी उनके पास, तो आप भूल जाएंगे हमको। तो उन्होंने अपनी एक मुद्रिका निकाल के दी, कथा आप सभी जानते हैं। तो फिर विदा होकर के महाराज चले जाते हैं, दुर्वासा श्राप इत्यादि देते हैं, सारी कथा आप लोग को पता है। उसके बाद में जब महर्षि कर्ण आते हैं तो वो फिर किसको, कर्ण को जब पता चलता है तो फिर उसको विदा करते हैं, ठीक। तो वही ये विदा वाला अंक है, ठीक है ना, वही विदा वाला ये अंक है। उसके बाद में जब राजा के दरबार में सारंगरव, सारद्वत, गौतमी और शकुंतला पहुंचती है तो वहां पर प्रत्याख्यान होता है एक दूसरे से। ये दोनों बात करते हैं कि महाराज आपने हमारे साथ ऐसा किया था, आपने हमको अपना पत्नी माना था और हम आपकी पत्नी है और ऐसा ऐसा है, तो आप हमको स्वीकार किए। महाराज कहता है ऐसे कोई आए मुंह उठा करके कह दे हम स्वीकार कर रहे हैं, कुछ दिखाइए, कुछ चिन्ह दिखाइए। तो फिर जब देखती है तो सची तीर्थ में अंगूठिया गिर जाती है, मछली खा लेता है, फिर वो धीवर लेकर काटता है, फिर निकलती है, फिर सैनिक पकड़ के लाते हैं, ये सब घटना जानते हैं। तो फिर जब ये होता है तो महाराज मना करते हैं कि नहीं नहीं हम ऐसा कुछ नहीं किया होगा, हमारी पत्नी चली जाती है। बाद में धीवर वाली घटना होती है, उसे छठे होती है, छठे अंक में। फिर उसके बाद जब महाराज अंगूठी को देखते हैं तो उनको पश्चाताप होता है, बड़ी ग्लानि होती है कि अरे बाप रे वो सही बोल रही थी, क्योंकि महर्षि दुर्वासा का श्राप था कि यदि कोई पहचान की वस्तु उनको दिखाई जाएगी तो ये मेरा जो श्राप है, श्राप का मोचन हो जाएगा, श्राप मोचन हो जाएगा। तो महाराज जब अंगूठिया को देखते हैं तो याद आता है कि अरे बाप रे वो लड़की सही बोल रही थी, स्त्री सही बोल रही थी, वो मेरी पत्नी है, मैंने उसके साथ सहवास किया था, मैंने उससे विवाह किया था और उसके गर्भ में जो बालक है वो बालक भी मेरा ही था। इस प्रकार की घटना होती है। फिर अंतिम में मुनि के आश्रम में जाकर के मिलन हो जाता है। तो इस प्रकार की सारी घटना आपकी 7 अंक है, ठीक है ना, घटना की 7 अंक है। तो हम देख रहे हैं कि प्रश्न क्या पूछा है, तो प्रश्न पूछ रहा है कि अभिज्ञान शाकुंतलम माने शकुंतला, शकुंतले दुष्यंत पुत्र से प्रथम नाम किम आसीत, ठीक है। शकुंतला और दुष्यंत के प्रथम पुत्र का जो प्रथम नाम था वो क्या था, तो इसका सही आंसर क्या होगा, सर्वदमन, ठीक है, सही आंसर इसका सर्वदमन होगा। ये 7 अंक थे, सातों अंक के जो नाम थे वो नाम हमने आपको बता दिया। इसके पहले नायक नायिका बताया, शकुंतलोपाख्यान के महाभारत के आदि पर्व के शकुंतलोपाख्यान से यह लिया गया है, इसका उपजीव्य काव्य है अभिज्ञान शाकुंतलम का।
स्रग्धरा छंद में इसका जो मंगलाचरण है वो मंगलाचरण स्रग्धरा छंद में भगवान शिव की अष्टमूर्ति शिव की उसमें स्तुति की गई है। आशीर्वादात्मक मंगलाचरण है, भगवान शिव से आशीर्वाद मांगा गया है। और आगे इसमें 7 अंक है, सातों अंक का नाम हमने बता दिया। अब इसके बाद इसमें सूक्ति इत्यादि पूछ सकती है, उस सूक्तियों को भी मैं आगे आपके लिए लेकर के आऊंगा। अब हम लोग अपने अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या है कि किम रामायणम आश्रितम भवति, माने कौन सा इसमें जो दिया है वो कौन सा रामायण आश्रित ग्रंथ है। ठीक है, तो नैषध चरितम रामायण आश्रित ग्रंथ है, अथवा किरातार्जुनीयम है, अथवा शिशुपाल वधम है, अथवा रघुवंशम है। ठीक है, रघुवंशम। तो जाहिर सी बात है ये तो तीनों होंगे नहीं, और ये रघुवंशम इसका सही आंसर है। रघुवंशम इसका सही आंसर है। रघुवंशम में आपके कितने सर्ग हैं आपको बताना है, तो रघुवंशम में आपका 19 सर्ग है, शिशुपाल वधम में 20 सर्ग है, किरातार्जुनीयम में आपका 18 सर्ग है, शायद 18 है, नैषध में 22 सर्ग है। ठीक है ना, 17 आपका 17 सर्ग किसमें है, तो 17 सर्ग आपका कुमार संभव में है। ठीक है ना, कुमार संभव में है। 18 सर्ग किरातार्जुनीयम में है, 19 सर्ग आपका रघुवंशम में है, 20 सर्ग आपका शिशुपाल वधम में है, और 22 सर्ग आपका इसमें है। ठीक है, ये सही है, ये 20 है। ठीक है ना, ये सब सर्ग है। तो इस प्रकार से सही हम लोग का समय हो गया है, फिर भी अतिक्रमण कर लेंगे। रघुवंशम इसका सही आंसर है। ठीक है ना, अब हम लोग अपने अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या है, छठा जो प्रश्न है, छठा नंबर प्रश्न है, छठा है कि ज्ञान विज्ञान योग श्रीमद् भगवद गीतायाः कतमो अध्यायः। ठीक है, आपको बताना है कि जो ज्ञान विज्ञान योग है वो श्रीमद् भगवद गीता का कौन सा अध्याय है। ठीक है, तो द्वितीय अध्याय, तृतीय अध्याय, पंचम अध्याय अथवा सप्तम अध्याय। आप सभी जानते हैं कि जो श्रीमद् भगवद गीता है वो श्रीमद् भगवद गीता महाभारत के भीष्म पर्व से अवतरित है। ठीक है, महाभारत का जो भीष्म पर्व है उस भीष्म पर्व से श्रीमद् भगवद गीता निकली है। और जो इसका सही उत्तर है वो है डी नंबर, सप्तमो अध्याय। ठीक है, सातवें अध्याय से ज्ञान विज्ञान योग इसका सातवां अध्याय है। अब हम लोग अपने अगले प्रश्न पर चलते हैं। 8 नंबर प्रश्न है, 7 नंबर प्रश्न है कि केन कविना बौद्ध धर्मस्य प्रचारार्थम काव्यान लिखितानि, माने केन कविना, किस कवि के द्वारा बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए काव्य लिखा गया। कालिदास ने लिखा, माघ ने लिखा, अश्वघोष ने लिखा अथवा भवभूति ने लिखा। आप सभी इसका सही उत्तर दीजिए, इसका सही उत्तर क्या है। ठीक है, 7 नंबर प्रश्न है। 7 नंबर प्रश्न पूछ रहा है कि भैया आइए, 7 नंबर है ना, हाँ 7 नंबर जो प्रश्न है कि किसके लिए है, तो आपको बताना है किस कवि ने। तो इसका सही आंसर क्या होगा, सही आंसर होगा भवभूति। ठीक है ना, सही आंसर क्या होगा, भवभूति। क्यों सही आंसर है ना, गलत है, ये आंसर इसका नहीं होगा। इसका आंसर क्या होगा, अश्वघोष। ठीक है, अश्वघोष ने बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए ग्रंथ लिखा है, ठीक है। वो इनका ये साकेत के निवासी थे, साकेत माने अयोध्या, ये साकेत वासी थे, बाद में आकर के वहां से हट गए थे।